बिहार में लोगसभा चुनाव में एक साल का वक्त है लेकिन बिहार में सभी पार्टियां जातिकत इविक्षिन तयार करने में लगी है हर दल अपनी जातिय जमीं को नए सिरे से फिट कर रहा है एक तरम विजिपिसीम नितीश कुमार के कोर वोट बैंक कोहिरी कुर्मी में सिन्मारी करने की कोशिस कर रही है तो वहीं दूसरी और नितीश कुमार दलित वोट बैंक को नए सिरे से साधने में जुट गया है Political experts कहते हैं कि इसके सहारे वो एक तीर से दो निशाने साथ रही है एक तो राजचे में एक बड़े vote bank में अपनी पकड मचबूत करने की कोशित कर रही है दूसरा दलित के लिजर के रूप में पहचान बनाने वाले चिराग पासवान को कमजोर बना रही है राजचे में लगभग 16% दलित voters है इसमें लगभग 6% पर चिराग पासवान का एक आधिकार है दलित में अपनी बैट बनाने के लिए जदियू ने भीम दाओ चला है राजचे में दलितों को पार्टी की तरफ से पहली बार अम्बेटकर जयंती 14 अप्रेल को इसका बड़ा स्तर पर आयोजन करने जा रही है दलितों से सीधा जोडने के लिए पार्टी 4 अप्रेल से राजचे भर में भीम चौपाल का आयोजन कर रही है वहीं 14 अप्रेल से अपने अनुमंडर स्थर पर कारिक्रम आयो जित करेगी इस चौपाल में पार्टी के मंत्री और पूर्वमंत्री राज्यवर में दलितों के लिए सिरकार की तरफ से चलाई गए नीतियों को प्रचारित प्रसारित करेंगे नितीश कुमार को दलितों के सबसे बड़े सुपजिंतक के रुप में स्थापित करेंगे बिहार की राज्यवर में दलितों के प्रभाव को समझने के लिए यहां की कुल आबादी में दलितों की संक्या को जानना बेहर जरूरी है राजी के कुल अबादी में लगभग 16 फिस दित दलित है बिहार में दलित वोटों की काफी एहमियत है इस समुदाय के वोट की दरकार लोगसभा चुनाओं में सभी पार्टियों के लिए ज़रूरी है राज्य के हर लोगसभा निर्वाचिल शेतर में 40-50,000 दलित मत दाता है जो जीत हर में निर्णायक भूमी का निभाते हैं दलितों में सारवरिक संख्या, रविडास, मुझर और पास्वान जाती की है दलित के लगबग 6 प्रतिशत वोट पर अभी तक लोगजनशक्ती पार्टी राम विलास का एका अधिकार माना जाता है पिछले दो लोगसभा चुनाओं में लोगजनशक्ती पार्टी राम विलास का परफॉर्मेंस 100 प्रतिशत रहा है 2014-2019 के लोगसभा चुनाओं में पार्टी 6 सीटों पर जीतने में कामियाब रही वहीं बात करें विधान सभा चुनाओं की तो 2015 विधान सभा चुनाओं में और तर 5% से ज़्यादा वोट मिले हैं बतादे कि डलित वोटरों के दावेदार किवल चिराग पासवान ही नहीं है इसकी सूची में पूर्व मुख्यमंत्री और हम के संस्थापक जीतन राम मान जी और बसपा सुंपरी मो माया मते भी शामिल है चिराग पासवान जहां पासवान वोट पर अपनी दावीदारी करते हैं तो मान जी 5.25 दी मुसर जाती के वोट पर असर डालने का दावा करते हैं जीतन राम ने लगबग 8 महीने के अपने कारेकाल में अपना सारा फोकस कमोविश इसी बात पर रखा है कि वो कैसे महादलित का चेहरा बन सके और या वोट उनके ही साथ रहे वदादे के बिहार में अभी तक बसपा का एक भी सांसत नहीं बना है वदानसभा 2000 के चुनाओं में देखने को मिरा जब पार्टी के 5 मदवार चुनकर वदानसभा में पहुँचे थे लेकिन 2010 वा पंत्रों के विधान सभा चुनाओं में पार्टी का खाता भी नहीं खुला है 2020 में एक उमिद्वार जीते लेकिन बाद में वे जद्यू में शामिल हो गए बहार के उत्तर प्रदे से लगने वाले लोगसभा शित्र में बस्पा का असर है उनने मुख्य रुप से कैमूर बकसर सासाराम बेतिया गोपाल गंज आदी शामिल है हाला कि जद्यू किसी को कमजोर करने के सवाल का सीधा जवाब देने से बच रही है पार्टी के नीता और भवन निर्वान मंतरी अशोक चौधरी कहते हैं कि दलितों को सेक्षिक, आर्थिक और समाजिक रूप से मजबूत बनाने में निटीश कुमार की सबसे एहम भूमिका रही है उन्होंने बताया कि पहले दलित समाज के लोग सरपंच और मुख्या से मिलने से पहले सोचते थे आज वे सरपंच और मुख्या बन रहे हैं भी इन चौपाल और समवाद के माध्यम से सरकार के कारियों को उन तक पहुँचाया जा रहा है बतादे कि लोग जन्चक्ति पाचिर राम भलास के प्रदेश अध्यक्ष राजुतिवारी ने एक समाचार पत्र को बताया है कि नितीश कुमार पहले भी दलित वोट वर को प्रवलोभन दे चुके हैं जनता जान चुकी है कि वे कुछ करेंगे नहीं केवल वोट की राजुति करते हैं 17 साल में जब कुछ नहीं कर पाएं तो अब क्या करेंगे ये चौपाल और समवाद सब चुनावी एजंडा है जनता इसे जान चुकी है एक बार फिर से इन्हें मुझ की खाने पड़ेगी सरकार ने दलितों का कितना विकास किया है इसका जबाब उन्हें कुणनी उप्चुनाओं में मिल चुका है कोई दलित नितीश का नाम नहीं लेने वाला आशरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉडरन अम्मानिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिये हमारे नमबरों पर संपर